तो आज एक उम्मीद है राहुल गांधी जी की लीडरशिप पे पूरे हिंदुस्तान के लोगों को और जम्मू कश्मीर के लोगों को खुसूसन, क्योंकि हमारे लोग बहुत सताए हुए हैं। यहाँ बेरोज़गारी बहुत ज़्यादा है, यहाँ लोगों को परेशान किया जा रहा है। डेमोक्रेटिक सेटअप जो है जम्मू कश्मीर में वो ख़त्म हो चुका है, कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो सस्पेंड हो चुका है। इसलिए लोग चाहते हैं चेंज और लोग चाहते हैं कांग्रेस की शक्ल में चेंज, चाहे मुल्की लेवल पे हो या इस जम्मू कश्मीर के लेवल पे हो। तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि श्रीनगर और कश्मीर के यूथ जो हैं जोक दर जोक कांग्रेस पार्टी की तरफ बढ़ रहे हैं। आज भी जितने यहाँ पे ज्वाइन हुए उसमें 90 परसेंट से ज़्यादा लोग जो है यूथ्स हैं। तो आने वाले दिनों में हम पूरे जम्मू कश्मीर में अच्छे प्रोग्राम करेंगे और प्रियंका जी और राहुल जी, मल्लिकार्जुन खड़गे साहब, तीनों को हम दावत दे रहे हैं कि अलग अलग जगहों पे वो जम्मू कश्मीर में प्रोग्राम करें। जब भी इलेक्शन होंगे, चाहे म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के हो, ड्यू तो सारे इलेक्शन हैं, असेंबली इलेक्शन तो जून 18 2018 से ड्यू है, जब से गवर्नमेंट तब से टूटी है। चाहे वो म्यूनसिपल इलेक्शन हो, चाहे पंचायत हो, चाहे पार्लियामेंट में हो और चाहे असेंबली का हो, इन तमाम इलेक्शनों में कांग्रेस आगे बढ़ेगी और एक्सपेक्टेशन ज़्यादा हम सीटें लेंगे। सिंगल लार्जेस्ट पार्टी कांग्रेस होगी। पार्लियामेंट इलेक्शन के साथ हमारा अलायंस है, इंडिया अलायंस का, और इंशाल्लाह हम अपने अलायंस पार्टनर को लेके आगे बढ़ेंगे और इस जम्मू कश्मीर में खुशहाली और दोबारा लौटेगी। जो बेरोज़गारी इस वक्त है वो ख़त्म होगी। जो इस वक्त घर घर स्मार्ट मीटर लगे हुए हैं, लोग परेशान हैं उनसे, वो ख़त्म होगा। प्रॉपर्टी टैक्स ख़त्म होगा। और ये जो इस वक्त दहशत गर्दी मचा के रखी है बीजेपी ने, मुलाजमों को तंग करना, लोगों को तंग करना, लोगों को परेशान करना, जमहूरी निज़ाम ख़त्म करना, ये सब कुछ जो है, ये सारी जो दादागिरी है वो ख़त्म करेंगे और इंशाल्लाह कांग्रेस अच्छी तरह से आगे बढ़ेगी। देखो, फ़लस्तीन और इसराइल का तनाज़ा बहुत पुराना है और ये सही बात है कि ज़मीन जो फ़लस्तीन की थी वो इसराइल ने कब्ज़े में रखी है। एक छोटा सा मुल्क जिनको मुफ्त में छोटी सी ज़मीन दी गई थी, उन्होंने कब्ज़ा करते करते फ़लस्तीन को ही ख़त्म कर दिया। तो एक तनाज़ा है जिसका हल आलमी सतह पर लाजमी है, नहीं तो वहाँ पे खून रेजी हमेशा चलती रहेगी। और कुछ?
लद्दाख के इलेक्शंस हुए हैं हाल ही में, किस तरीके से देखेंगे आप जहां वहां नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस की जो अलायंस थी, क्या आने वाले इंतखाबात में?
देखो, लद्दाख हिल काउंसिल में कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस बहुत अच्छी तरह से लड़ी। मुझे ये यकीन है कि जब भी जम्मू कश्मीर में इलेक्शन होंगे, बीजेपी और उसके अलाइज जो हैं उनका एड्रेस भी नज़र नहीं आएगा, ये मैं वुसूक से कहता हूँ, क्योंकि चोर तो पत्नी टॉप से उधर भाग ही जाएगा, लेकिन चोर के जो साथी हैं उनको भी लोग छोड़ने वाले नहीं हैं। यहाँ पे इलेक्शन होगा, लोग वोट डालने निकलेंगे और सारा गुस्सा बीजेपी और उसके अलायंस जो है, जो जुल्म इस वक्त कर रहे हैं जम्मू कश्मीर पे, उन पे निकालेंगे और कांग्रेस की सरकार यहाँ पे ज़रूर बनेगी। Thank you.
तो उनके दरवाजे खुले रहेंगे आने वाले इलेक्शंस में, क्या कहें?
देखो, अभी इंडिया अलायंस है, पार्लियामेंट में हमारे सीट शेयरिंग होगी, अलायंस तो हो गया है, असेंबली का अभी कोई ऐसा डिस्कशन हुआ नहीं है। कांग्रेस लाइक माइंडेड पार्टीज के साथ हमेशा चली है, जो सेकुलर पार्टीज हैं उनके साथ हम चलेंगे, लेकिन कम्युनल पार्टीज और उनके अलाइज के साथ हमारी कभी नहीं बनेगी, ना उनके साथ हम चलेंगे।